हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है न्यू STUDY PLANET। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप भी अच्छे होंगे और आपकी तैयारियां भी अच्छे से चल रही होंगी। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे इम्पोर्टेंट gk और gs, जो कि आने वाली परीक्षाओं जैसे लेखपाल और सुपरटेट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो बिना वक्त गंवाए हुए। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? विकल्प है नई दिल्ली, भोपाल, हैदराबाद और लखनऊ। कौन सा विकल्प सही होगा? तो सही विकल्प हो जाएगा नई दिल्ली। अगला प्रश्न कौन सा है? अगला प्रश्न है, पीत क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? पीत क्रांति यानी पीली क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? विकल्प हैं दलहन, तिलहन, मत्स्य पालन या फिर कपास उत्पादन। कौन सा विकल्प यहाँ पे सही होगा? तो सही विकल्प हो जाएगा पीत क्रांति का संबंध तिलहन से है, ठीक है ना। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम बैंक निम्नलिखित में से कौन सा था? यानी भारत का पहला बैंक निम्नलिखित में से कौन सा था? भारतीय state bank, Punjab national bank, bank of Hindustan या फिर बैंक ऑफ इंडिया। कौन सा विकल्प सही होगा? तो सही विकल्प हो जाएगा भारत का पहला बैंक था बैंक ऑफ हिंदुस्तान। अगला जो प्रश्न है वो है, भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक है, केरल है, पंजाब है या फिर असम है? कौन सा राज्य है? तो यहाँ पे जो सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है केरल। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है, मुंबई में है, लखनऊ में है या फिर हैदराबाद में है? कहाँ पर है आरबीआई का मुख्यालय? तो सही विकल्प है आरबीआई का जो मुख्यालय है वो मुंबई में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा रेशमी वस्त्र उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा रेशमी वस्त्र उत्पादक राज्य कौन सा है? केरल है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है या फिर मुंबई है? कौन सा राज्य है भारत का सबसे बड़ा रेशमी वस्त्र उत्पादक? तो सही उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक रबी की फसल है? गेहूं है, धान है, तरबूज है या फिर बाजरा है? कौन सी ऐसी फसल है इन विकल्पों में जो कि रबी की एक फसल है? तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे विकल्प ए हो जाएगा, गेहूं की जो फसल है एक रबी की फसल है।
अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? नॉर्मन बोरलाग को, एम एस स्वामीनाथन को, वर्गीस कुरियन को या फिर जवाहरलाल नेहरू को। यहाँ पे भारत की बात हो रही, भारत में हरित क्रांति का पिता किसे कहते हैं? तो विकल्प बी यहाँ पे सही हो जाएगा, एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का पिता कहा जाता है। मसालों का बागान, मसालों का बागान निम्नलिखित में से किसे कहते हैं? पंजाब को, तमिलनाडु को, केरल को या फिर चौथा विकल्प है असम को। कौन सा राज्य है मसालों का बागान? तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे विकल्प सी, केरल। केरल को मसालों का बागान कहा जाता है। ऑपरेशन फ्लड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कपास उत्पादन से, दूध के उत्पादन से, नील के उत्पादन से या फिर दलहन यानी दाल के उत्पादन से। तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, दूध के उत्पादन से संबंधित है ऑपरेशन फ्लड। विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है? विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है? पचास प्रतिशत, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, बीस प्रतिशत या फिर दो दशमलव चार प्रतिशत। तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है। किसका? पूरे विश्व का। भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? केरल है, बिहार है, उत्तर प्रदेश है या फिर दिल्ली है। कौन सा है भारत का सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य? तो सही उत्तर हो जाएगा सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य जो है केरल है और सर्वाधिक यानी न्यूनतम वाला बिहार है। अगला है, भारत में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? क्वेश्चन आ गया, भारत में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? केरल है, बिहार है, उड़ीसा है या फिर छत्तीसगढ़ है। अभी अभी हमने बताया कि भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल है और न्यूनतम साक्षरता दर वाला बिहार है। ठीक है, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में पुरुष एवं महिला साक्षरता दर है क्रमशः सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत एवं सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत, सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत एवं सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, सड़सठ दशमलव पाँच प्रतिशत एवं बासठ दशमलव छः प्रतिशत या फिर बासठ दशमलव छः प्रतिशत एवं सड़सठ दशमलव पाँच प्रतिशत। तो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए हो जाएगा सतहत्तर दशमलव तीन एवं सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? विकल्प हैं केरल, उत्तराखंड, भोपाल या फिर गुजरात। कौन सा विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा? फूलों की घाटी किसे कहते हैं? उत्तराखंड को कहते हैं। विकल्प बी हमारा सही विकल्प है।
भारत में स्थापित होने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? भारत में स्थापित होने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान या फिर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो सही विकल्प है डी, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? भारत का वह राज्य जहां कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती है, कहाँ? यूपी एवं एमपी, दिल्ली एवं मुंबई, हरियाणा एवं पंजाब या फिर राजस्थान एवं गुजरात। तो सही उत्तर हो जाएगा हरियाणा एवं पंजाब में कोई भी अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती। अगला प्रश्न है, भरतनाट्यम किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? केरल का, कर्नाटक का, तमिलनाडु का या फिर आंध्र प्रदेश का? कौन सा विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा? तो सही उत्तर हो जाएगा भरतनाट्यम जो नृत्य है वो है तमिलनाडु का। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले जो वीडियो हैं, जो हम अपलोड करने वाले वीडियो हैं, उनका जो नोटिफिकेशन है आप तक सबसे पहले पहुंच सके। ठीक है ना। तो चलिए वीडियो जारी रखते हुए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है? प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? 8 जनवरी, 9 जनवरी, 8 फरवरी या फिर 9 फरवरी। कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे विकल्प बी हो जाएगा, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, यूनेप द्वारा किसको फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी की उपाधि दी गई है? यूनेप द्वारा किसको फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी की उपाधि दी गई है? Verghese Kurien, M S Swaminathan, Norman Borlaug या फिर चंद्रशेखर वेंकट रमन। तो सही उत्तर हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन। अगला प्रश्न है, अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? भानु अथैया, नीरजा भनोट, अन्ना जॉर्ज या फिर प्रतिमा पुरी। कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? अशोक चक्र पाने वाली प्रथम महिला जो थी वो थी नीरजा भनोट। विकल्प बी हमारा सही है। अगला प्रश्न है, अंत्योदय योजना कब प्रारंभ की गई? अंत्योदय योजना कब प्रारंभ की गई? सन 2007 में, सन 2000 में, सन 2008 में या फिर सन 2014 में। तो कौन सा विकल्प सही होगा? सही विकल्प हो जाएगा वर्ष 2008 में। नेक्स्ट है, मिड डे मील कार्यक्रम देश के सभी ब्लॉकों में कब लागू हुआ? मिड डे मील कार्यक्रम देश के सभी ब्लॉकों में कब लागू हुआ? 2001-2 में, 2002-3 में, उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में या फिर 2004-5 में। तो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे विकल्प नंबर सी, उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में। अगला प्रश्न है, काम के बदले अनाज योजना कब शुरू की गई? उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, 2000 में या फिर 2004 में। काम के बदले अनाज योजना जो शुरू की गई वो शुरू की गई 2004 में, यानी विकल्प नंबर कौन सा हमारा सही हो जाएगा? तो यहाँ पे विकल्प नंबर हमारा डी सही हो जाएगा।
अन्नपूर्णा योजना भारत में कब प्रारंभ की गई? अन्नपूर्णा योजना भारत में कब प्रारंभ की गई? अप्रैल 2001 में, अप्रैल 2002 में, मार्च 2004 में या फिर मार्च 2005 में? तो सही उत्तर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा अप्रैल 2001 में, विकल्प नंबर ए। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, नए चुनिंदा प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, अगर आप हमारे वीडियो पर, हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले बिना रुकावट, बिना बाधा पहुंच सकें।